जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra सीरीज में आज हम संवैधानिक निकाय, गैर संवैधानिक निकाय और अनसंवैधानिक आयाम के बारे में बताएंगे और बताएंगे BPSC दरोगा एंड अदर कंपटीशन में कितना मार्क का पूछा जाता है। ये टॉपिक जो है अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है और बहुत पेचीदा है। यहाँ से क्वेश्चन पूछता है और अक्सर स्टूडेंट गलती कर बैठता है क्योंकि इसमें समझ ही नहीं पाता है कि हमको क्या पढ़ना है। ये थोड़ा दिक्कत होता है स्टूडेंट के साथ। तो चलिए आपकी ये हर दिक्कत को हम बहुत ही शॉर्ट टर्म में बताएंगे और आप खुद समझ पाएंगे कि ये इतना आसान। इससे पहले कि वीडियो प्रारंभ करें, सबसे पहले brahmastra सीरीज का आप प्लान समझिए। पहला वीडियो आपको क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा एनालिसिस करके बताते हैं, जिससे कि आप समझ पाए कि आपको क्या पढ़ना है और क्या छोड़ देना है। सेकेंड वीडियो टेस्ट वीडियो जिसमें क्वेश्चन जिसमें क्वेश्चन बैंक को एनालिसिस करते हुए और जो प्रेजेंट ऑफ माइंड को ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन सेट किया गया है। तो आप टॉपिक वाइज टेस्ट दीजिए। टेस्ट देने से आपके टॉपिक में क्या कमी है, आप अपने कमी को पहचान पाएंगे और अपने आप को बेहतर कर पाएंगे। लास्ट वीडियो जो डालते हैं वो एक्सप्लेनेशन वीडियो। एक्सप्लेनेशन वीडियो में आपको टॉपिक वाइज एक्सप्लेन करके बताते हैं। क्वेश्चन बैंक का जो क्वेश्चन है उसको तो एक्सप्लेन करते ही हैं, साथ में जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट है सबको एक्सप्लेन करते हैं। तो ये सब टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये तीनों वीडियो जो है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। यदि आप कोई जॉब लेना चाहते हैं, यदि जल्दी में चाहते हैं कि हमें जॉब हो, यदि चाहते हैं कि आपकी यदि सपना है कि हम बहुत जल्द कहीं सेटल हो, तो आप ये कंपटीशन के दौर में आइए, हमारे वीडियो से को देखिए, हमारे चैनल से जुड़िए, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और आपके जो भी जानने वाले हैं उस उसे भी शेयर कीजिए, जिससे कि इसका फ़ायदा सभी को मिले। तो देर न करते हुए टॉपिक को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले देखिए संवैधानिक निकाय। अब सबसे पहले अब नाम से ही स्पष्ट होता है संवैधानिक निकाय में हमको क्या सब पढ़ना है या संवैधानिक निकाय में आपको क्या पढ़ना है। आप सोचिएगा ना, वाह हम क्या पढ़ेंगे। तो संवैधानिक निकाय मतलब ऐसा आयोग जिसकी बगैर संविधान नहीं चल सकता है। यदि इस इस आयोग का गठन नहीं किया जाएगा तो नहीं चल पाएगा। तो जैसे कि वित्त आयोग, क्या फाइनेंस के बगैर देश चलता है क्या? कभी चला है? नहीं चला। जैसे कि एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाते हैं, यदि आपको खाना पीना नहीं दे तो क्या आप जिंदा रह पाएंगे? नहीं रह पाएंगे।
तो संविधान को जिंदा रहने के लिए संवैधानिक निकाय के जितने भी जो आयोग है, बारह आयोग है, वो आयोग का होना बहुत ज़रूरी है। उस आयोग में से भी सब आयोग से नहीं पूछता, कुछ कुछ आयोग से पूछता है, जैसे कि निर्वाचन आयोग। अब एक बात बताइए, यदि निर्वाचन आयोग का नहीं होगा तो चुनाव नहीं होगा, चुनाव नहीं होगा तो देश में जो मुख्य नेता है वो जाएंगे नहीं। जब सिस्टम चलाने वाला ही एक गाड़ी चाहे कितना भी महंगा हो, कितना भी लग्जरियस हो, लेकिन यदि उसमें ड्राइवर चलाने वाला नहीं हो तो वो गाड़ी कोई काम का नहीं होता है। तो ठीक देश भी, भी एक गाड़ी के समान है, उसे चलाने के लिए राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री और सांसद, विधायक, इस सब का होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सब काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप तो समझ गए कि संवैधानिक निकाय कौन है। तो आप ये समझिए कि संवैधानिक निकाय में आपको क्या पढ़-, पढ़ना है। देखिए स्क्रीन पे कुछ नाम आ रहा है, इसमें जो जो भी रेड कलम से लगा हुआ रेड टिक, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप समझ रहे हैं। ये टॉपिक में आपको देखना क्या है, इसको प्रेजेंट ऑफ माइंड मतलब वर्तमान से रिलेट करके देखना है, क्योंकि करेंट से इसको जोड़ के पूछता है। अब देखो वित्त आयोग का, का अध्यक्ष कौन है, तो ये टॉपिक आपको करेंट से जुड़ गया ना, जो करेंट से, क्योंकि ये सब चेंज होते रहता है। निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष, सीईओ या सचिव, ये जितना भी है, लोक सेवा आयोग, राज्य सेवा आयोग का सचिव, अल्पसंख्यक आयोग, जनजातीय आयोग, मतलब ये सब जितना भी आयोग है इसको वर्तमान से जोड़ के बोलता है, कभी-कभी नहीं भी जोड़ता है। और इस टॉपिक में सबसे इम्पोर्टेंट यदि कोई टॉपिक है तो वो संवैधानिक निकाय है, क्योंकि ये सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये आधार स्तंभ है। यदि किसी को संविधान, देश को चलना है, देश को आगे बढ़ना है, देश को चलाने के लिए संवैधानिक निकाय का होना काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस आयोग का भी होना। तो इसीलिए इस टॉपिक से सबसे ज़्यादा भी क्वेश्चन पूछता है, कोई भी कंपटीशन हो, ना यकीन हो तो आप क्वेश्चन बैंक उल्टा के देखिए। लेकिन BPSC में यदि देखिएगा तो ये तो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि BPSC में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से पूछता है। इसके बाद आप देख लीजिए गैर संवैधानिक निकाय। गैर संवैधानिक निकाय नाम से ही स्पष्ट होता है, जैसे कि ये सब तो अब देखिए, जैसे कि खाना और पानी के बगैर हम लोग जिंदा नहीं रख सकते हैं, लेकिन हमें चलने की फ्रीडम दिया जाए, हमें बोलने की फ्रीडम दिया जाए, यदि नहीं भी देगा तो क्या हम नहीं रह पाएंगे, रह पाएंगे। तो दिख संवैधानिक में भी गैर संवैधानिक निकाय ऐसा ही बॉडी है, मतलब ये यदि नहीं भी होगा तो भी देश चलेगा, लेकिन देश की हर जो पब्लिक है उसको सुविधा मिले, इसीलिए गैर संवैधानिक निकाय का भी स्थापना किया गया। क्योंकि आपको पता है हमारा देश लोकतांत्रिक देश है। लोकतांत्रिक देश का आप ही मतलब होता है जिससे जनता के द्वारा चल चुना गया प्रतिनिधित्व, जो जनता के द्वारा चुना गया प्रतिनिधित्व होगा वो जनता के हित में फैसला लेगा, यदि जनता के विरुद्ध में लेगा तो उसे गद्दी से हटाया जा सकता है, ऐसा प्रावधान है। तो समझ गए। जैसे कि लेकिन कम्युनिस्ट पार्टी हो, जैसे सरकार हो, जैसे कि चाइना का सरकार, चाइना में क्या है, चाइना में आप देखिएगा वहाँ कोई फ्रीडम नहीं है। वो सरकार जो कहेंगे वो सही है, सरकार जो रूल लाएंगे वो हर पब्लिक को मानना पड़ेगा। तो मतलब वहाँ फ्रीडम का अभाव है। लेकिन लोकतांत्रिक सरकार में हमेशा क्या होता है, फ्रीडम मिलता है। तो समझ गए आपको। तो सम गैर संवैधानिक निकाय में जितना भी है, जैसे कि मानवाधिकार आयोग, सूचना आयोग, ये जितना भी आयोग है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है, ये देख लीजिए, जिस पे रेड कलम लगा, रेड टिक लगा हुआ है, वो क्या कीजिए आप उसको नोट डाउन कीजिए। और सभी का आप क्या कीजिए, कौन से सचिव है, कौन से अध्यक्ष है, कौन से अनुच्छेद में इसका वर्णन किया गया है। कभी-कभी अनुच्छेद से रिलेट करके भी क्वेश्चन पूछता है, तो मतलब ये मुख्य तीन टॉपिक ही करके पूछता है। तो आप ये तो समझ गए। अब एक और टॉपिक समझ लीजिए, अनसंवैधानिक निकाय क्या है। अनसंवैधानिक निकाय क्या करता है, मानव की दिनचर्या में को और सरल बनाता है, बेहतर बनाता है, उसे आगे बढ़ने में, उसे डेवलप होने में। जैसे हमारे देश की इकोनॉमिक डेवलप हो रहा है तो उसे डेवलप करने में कहीं ना कहीं अनसंवैधानिक निकाय काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। जैसे कि सहकारी समिति, सहकारी समिति क्या करता है, आपको एक सहयोग प्रदान करेगा। जैसे कि राज्य सरकार की क्या कर्तव्य है और क्या अधिकार है, इसके बारे में ये सब निकाय जो है ये इम्पोर्टेंट है और यहाँ से सबसे कम क्वेश्चन पूछता है, लेकिन फिर भी ये महत्वपूर्ण है। यदि इन सब में कुछ कुछ देखें टॉपिक, तो कुछ कुछ टॉपिक एक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है, वो गैर अनसंवैधानिक निकाय में एक टॉपिक है आपदा प्रबंधन। आपदा प्रबंधन से रिलेटेड इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि आपको भी पता है 2020 और 2021 कोरोना महामारी लेकर बहुत चर्चा का विषय बन गया और जो भी हॉट विषय बनता है, मतलब चर्चा का विषय बनता है, वो टॉपिक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो उससे रिलेटेड जो भी अनुच्छेद हो, जो भी उसके सचिव हो, सीओ हो, जो भी हो, उसको क्या कीजिए आप याद कीजिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा। ये सब टॉपिक जो होता है वो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो आप समझ गए कि आपको इस टॉपिक से क्या सब पढ़ना है। यही कुछ कुछ ये सीधा बात समझिए तो संवैधानिक निकाय में ही ये चैप्टर जो है पूरा संवैधानिक गैर संवैधानिक निकाय, सिर्फ इसमें सब आयोग के बारे में चर्चा किया गया। इसमें कुछ आयोग काफ़ी महत्वपूर्ण है, कुछ आयोग थोड़ा नॉर्मलाइज है और कुछ आयोग नहीं भी पढ़ेंगे तो काम चल जाएगा। तो ये इस प्रकार का क्राइटेरिया रहा। तो आप लोग क्या कीजिए, इसे एक कॉपी में नोट डाउन कीजिए और एग्जाम टाइम में इसे रिवाइज करके आप ज़रूर जाइए, क्योंकि जब तक आप रिवाइज नहीं करेंगे दो चार बार आप भूल जाएंगे और कन्फ्यूजन की वजह से वो गलती कर पाएंगे। तो इसीलिए एग्जाम टाइम में भी इसको क्या कीजिए, रिवाइज करके जाइए। तो आप लोग पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।